डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग फिर से Class 12th के लिए केमिस्ट्री सेक्शन को पढ़ते हैं। केमिस्ट्री सेक्शन को जैसा कि आपको पता है, पिछले दिन हम लोग नामकरण यानी कि IUPAC के बारे में पढ़ रहे थे, जो एल्केन से संबंधित था, यानी कि एल्केन से संबंधित नामकरण हम लोग पढ़ रहे थे। ठीक है, तो एल्केन से संबंधित नामकरण में हम लोग जो रूल्स नियम लिखे हुए थे, सबसे पहले P.C चुनना होगा, फिर जिधर से सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ेगा नंबरिंग करना होगा, सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जाए तो अल्फ़ाबेट करना होगा। तो इन चीज़ों को आज हम लोग सीखेंगे। जैसा कि पिछले दिन का बात करें तो 12 और 13 नंबर प्यारे स्टूडेंट्स हम लोगों को बच गया था, हम छोड़ दिए थे आप लोग पे कि आप लोग खुद इसका P.C चुनिए। तो बहुत सारे लोग इसको सही भी चुने हैं। तो इसका जो चुनने का तरीका है, इसमें देखिए कितना कार्बन है, 1 2 3 4 5 6। तो हम ये कोशिश करेंगे कि छओ का छओ कार्बन <coughs> सॉरी छओ का छओ कार्बन किस में आ जाए, P.C में आ जाए। तो इसको चुनने के लिए हम लोग इस तरीके से P.C चुनेंगे, देख पा रहे होंगे, यानी कि ए मेरा P.C हुआ। इसका अभी भी दो छोर है, जैसा कि जानते हैं P.C का दो छोर होना चाहिए, दो छोर है और हम लोगों का दो छोर है। और फिर अगर बात करें तो दो छोर है और ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन है, 1 2 3 4 5 6। तो इस तरीके से हमें इस तरीके से P.C चुन, चुन लिया जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करते हैं टोटल कार्बन का, तो 1 2, चूँकि ये ब्रोमीन है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। टोटल कितने हैं कार्बन की संख्या, 12 है। ठीक है, अब 12 कार्बन में हम ये चाह रहे हैं कि टोटल 12 कार्बन हो जाए। तो अगर मान लिया जाए इसको लेते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, तो इसको तो छोड़ना पड़ेगा क्योंकि बाद बाकी सभी यानी कि 12 कार्बन नहीं हो पाएंगे यहाँ चैन में, सिर्फ और सिर्फ 11 चैन में ही शामिल हो पाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे हम लोग ऐसा चैन चुनेंगे। आप देख पा रहे होंगे अभी भी इसका लास्ट छोर दो ही छोर है मतलब, इसीलिए हम लोग इसको ऐसे ही P.C चुनेंगे। ठीक है, अब चलिए आते हैं दूसरा जो हम लोग का टाइप्स है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट से क्वेश्चन नंबर वन से जो हम लोगों का IUPAC नाम चुनना था, तो दूसरा में था हम लोगों को क्या, सब्स्टिट्यू सब्स्टिट्यूएंट। तो अब प्यारे स्टूडेंट जरा समझिए, आज की क्लास में हम लोग दूसरा जो नियम लिखे हुए थे सब्स्टिट्यूएंट को समझेंगे कि आखिर सब्स्टिट्यूएंट होता क्या। तो सब्स्टिट्यूएंट के बारे में हम लोग पढ़ें कि जो P.C, जो P.C के साथ जुड़ा हुआ रहेगा उसको बोलते हैं सब्स्टिट्यूएंट। जैसे यहाँ आई है तो आई को बोलेंगे सब्स्टिट्यूएंट, यानी कि चैन से जो जो चीज़ें जुड़ा हुआ रहेगा चैन से हम लोग उसको सब्स्टिट्यूएंट बोलेंगे। जैसे यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट के रूप में क्या है, क्लोरीन है, समझ पा रहे होंगे। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट क्या है, ब्रोमीन है। यानी कि प्यारे स्टूडेंट सब्स्टिट्यूएंट किसको बोलते हैं, तो जो P.C से जुड़ा हुआ चीज़ रहता है उसको हम लोग, या फिर ऐसे बोले कि जो P.C से बाहर हो उसको हम लोग सब्स्टिट्यूएंट बोलेंगे। तो ये P.C से बाहर कौन है, Cl, तो यहाँ सब्स्टिट्यूएंट Cl है। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट ब्रोमीन है। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट कौन कौन है, तो एक सब्स्टिट्यूएंट CH3 है, एक सब्स्टिट्यूएंट Br है। तो पहले आप सब्स्टिट्यूएंट किसको कहते हैं वो समझिए। तो जो P.C से जुड़ा रहे या फिर P.C के बाहर रहे, P.C के बाहर CH3 है तो CH3 भी सब्स्टिट्यूएंट है, Br भी सब्स्टिट्यूएंट है। कोई बोलेगा कि इसमें कौन सब्स्टिट्यूएंट है, तो Br सब्स्टिट्यूएंट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसमें कौन कौन सब्स्टिट्यूएंट है, तो Br यानी कि ब्रोमीन, Cl यानी कि क्लोरीन सब्स्टिट्यूएंट है। यहाँ पे कौन कौन सब्स्टिट्यूएंट है, तो CH3 और Br दोनों सब्स्टिट्यूएंट है। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट कौन है, तो CH3 Br। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट कौन है, C2H5 Cl। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट कितना है, तो यहाँ पे टोटल सब्स्टिट्यूएंट चार ठो है, एक दो तीन चार, एस्टेटाइन, ब्रोमीन, क्लोरीन और आयोडीन। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट क्या क्या है, तो यहाँ क्लोरीन है, ब्रोमीन है, फ्लोराइन फ्लोरीन है, आयोडीन है, एस्टेटाइन है, मेथी मेथाइल है, इसी को ना मेथाइल बोलते हैं क्योंकि नाम तो हम याद करवाए हैं, और यहाँ पे कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं है। जैसा कि आपको पता है, अब हम लोग सब्स्टिट्यूएंट भी सीख लिए। सब्स्टिट्यूएंट किसको कहते हैं, तो जो P.C से जुड़ा रहे या P.C के बाहर रहे उसको हम लोग सब्स्टिट्यूएंट कहते हैं। अब जरा अब हम लोग ये समझेंगे कि दूसरा बात में हम लोग क्या लिखे हैं। जैसा कि हमको जानते हैं कि सब P.C का कितना छोर है, P.C का दो छोर है, है ना, एक ये और एक ये। तो अब हमें नंबरिंग करना है। नंबरिंग का मतलब one two three four five, यही ना नंबरिंग होता है। नंबरिंग का मतलब क्या करना, काउंटिंग करना।
तो सबसे पहले बोला कि उधर, क्योंकि किसी भी P.C का तो दो ही छोर ना होगा, अब दो छोर होगा तो दो छोर होगा तो हम लोग नंबरिंग किधर से करेंगे, तो नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से सब्स्टिट्यूएंट जो है नज़दीक पड़ेगा। अब ये सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ेगा का मतलब क्या है, देखिए इस अगर आ, पहला सवाल में देखा जाए तो P.C का एक छोर इधर है, एक छोर इधर है, तो किधर से नंबरिंग किया जाए, हालांकि तो एक ही कार्बन है तो इसको लिख दिया जाएगा एक, ठीक है। इसमें किधर से नंबरिंग करेंगे, यहाँ पे दो छोर है, एक ये वाला छोर है और एक ये वाला छोर है। तो प्यारे स्टूडेंट्स हम लोग उस उधर से ही नंबरिंग करते हैं जिधर से सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ता है। तो यहाँ पे आप देखिए तो सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक कौन पड़ रहा है, इधर से करेंगे तो एक नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट आ रहा है, क्योंकि अगर इधर से स्टार्ट करेंगे वन टू काउंटिंग तो वन होगा और ये टू होगा। अगर इधर से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे तो ये नंबर वन होगा और ये नंबर टू होगा, ठीक है। तो हमको किधर से नंबरिंग स्टार्ट करना चाहिए, किधर से वन टू काउंटिंग स्टार्ट करना चाहिए, गिनती की संख्या स्टार्ट करना चाहिए, तो जिधर सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक होगा, तो नज़दीक इधर पड़ रहा है तो हम लोग इधर से ही वन और टू नंबरिंग देंगे। यानी कि IUPAC नाम लिखने में सबसे पहले P.C चुनना होता है, P.C चुन लिए, ठीक है। P.C के बाद हम लोगों को नंबरिंग करना होता है। तो नंबरिंग करने का पहला तरीका क्या है कि जिधर से सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ेगा उधर से नंबरिंग करेंगे। तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट किधर से नज़दीक पड़ रहा था, राइट साइड से पड़ रहा है, क्योंकि राइट साइड से नज़दीक पड़ रहा है क्लोरीन सब्स्टिट्यूएंट, क्योंकि सब्स्टिट्यूएंट का मतलब समझबे किए कि, कि सब्स्टिट्यूएंट किसको कहते हैं, तो जो जुड़ा हुआ रहता है। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि दूसरा सवाल में सब्स्टिट्यूएंट जो था वो क्लोरीन था, इसलिए हम लोग राइट साइड से इसको नंबरिंग किए हैं। तीसरा वाले क्वेश्चन को देखिए, P.C ले P.C यहाँ से लेकर यहाँ तक है, ठीक है। अब इसका दो छोर है, या तो हम एक दो तीन इधर से स्टार्ट कर सकते हैं काउंटिंग, या फिर राइट साइड से स्टार्ट कर सकते हैं काउंटिंग। तो हम यहाँ पे किधर से करेंगे, तो जिधर से सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ेगा, तो सब्स्टिट्यूएंट इधर से करेंगे तो एक नंबर पे पड़ेगा, है ना, और इधर से करेंगे तो एक दो तीन नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट पड़ेगा। तो आसान कौन है, इधर से ना सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ रहा है, तो इसको नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री, ठीक है। पिछला दिन वाला ही क्वेश्चन है, वो पूरा नहीं हुआ था, सिर्फ वहाँ पे हम लोग P.C सीखे थे चुनने के लिए, तो आज हम लोग उसी के आगे चीज़ों को सीख रहे हैं। इसमें किधर से करेंगे तो ये आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे तो दो छोर है, P.C का एक छोर ये है और एक छोर ये है, तो किधर से काउंटिंग किया जाए भाई, लेफ्ट से कि राइट से? लेफ्ट से नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि एक दो तीन चार पे सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है, और इधर से करेंगे तो एक नंबर पे ही सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है, तो इसलिए आसान कौन है, जिधर से सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ता है उधर से नंबरिंग करते हैं। तो इधर से नज़दीक पड़ रहा था एक दो, तीन, चार। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे कार्बन टोटल है कितना? तीन। अब इसका दो छोर, एक छोर इधर है, एक छोर इधर है। इसमें किधर से नंबरिंग करेंगे भाई? तो इधर से किधर से नंबरिंग करेंगे? तो एक, दो, तीन। इधर से कर रहे हैं तो दो पे सब्स्टिट्यूएंट आ रहा है और इधर से कर रहे हैं तो दो पे आ रहा है, यानी कि सब इधर पे किधर से भी कर सकते हैं, ठीक है। इधर से कर रहे हैं तो सब्स्टिट्यूएंट कितना पे आ रहा है? जैसे मान लिया इधर से करते तो एक दो पे सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा था, ठीक है, और इधर से करेंगे तो एक दो पे सब्स्टिट्यूएंट। तो इधर यहाँ पे हम आपको जिधर मन है उधर से कर लीजिए, हमको मन है वन टू थ्री। चलिए अगले बढ़ते हैं। अब मान लिया कि ये क्वेश्चन है, अब इस क्वेश्चन में हमें नंबरिंग करना है, क्योंकि पहला तो रूल ये होता है कि आप P.C चुनिए, दूसरा रूल होता है आप नंबरिंग कीजिए, तो नंबरिंग करना है। अब नम, इस P.C का दो छोर कौन कौन सा है, एक छोर ये है और एक छोर ये है। हम या तो इधर से काउंटिंग कर सकते हैं वन टू थ्री, या फिर हम इधर से कर सकते हैं, मतलब वन टू थ्री। तो सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक किधर से पड़ रहा है, इधर से कर रहे हैं तो इधर से कर रहे हैं, देखिए इधर से कर रहे हैं तो वन टू पे सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है और तीन पे भी सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है, यानी कि जब हम लोग इधर से कर रहे हैं तो दो और तीन पे सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है, लेकिन इधर से कर रहे हैं तो वन पे सब्स्टिट्यूएंट और टू पे सब्स्टिट्यूएंट, यानी कि राइट साइड से कर रहे हैं। देखिए एरो देखिए, हम अगर राइट साइड से कर रहे हैं तो वन और दो पे सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है, इधर से कर रहे हैं तो एक पे सब्स्टिट्यूएंट, यहाँ पे दो पे सब्स्टिट्यूएंट, और इधर से कर रहे हैं तो एक दो पे सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है, तीन पे सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है। तो आसान कौन है, दो तीन आसान है कि एक दो आसान है? तो पहला देखिए राइट साइड से एक ही नंबर पे मिल रहा है, इसलिए हम लोग राइट साइड से करेंगे दो तीन, ठीक है। चलिए इसमें देख पा रहे होंगे, इसमें किधर से नंबरिंग करेंगे, लेफ्ट से करेंगे कि राइट से करेंगे? तो आप देख लीजिए, अगर मान लिया इधर से नंबरिंग करते हैं तो एक दो तीन पे सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है, इधर से करेंगे तो एक दो दो पे ही सब्स्टिट्यूएंट मिल रहा है, तो दो आसान है कि तीन आसान है? तो दो आसान है, तो इधर से नंबरिंग कर देंगे एक दो तीन चार। मेरा मतलब ये है प्यारे स्टूडेंट्स कि अगर कोई चैन है तो किधर से भी नंबरिंग कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा लेफ्ट से शुरू होता है राइट से शुरू होता है, लेकिन उसको किधर से शुरू करना है वो सब्स्टिट्यूएंट देखकर स्टार्ट करेंगे।
अब जरा बात यहाँ पे आते हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? यहाँ से अगर इधर से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे, इधर से नंबरिंग यानी कि बाएं तरफ से अगर स्टार्ट करेंगे तो सब्स्टिट्यूएंट कहाँ कहाँ पड़ रहा है? दो पे पड़ रहा है और तीन पे पड़ रहा है। एक दो पे सब्स्टिट्यूएंट, तीन पे सब्स्टिट्यूएंट। अगर मान लिया जाए कि राइट से करते, राइट से, तो राइट से कौन कौन सा? दो नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट और तीन नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट। अब जरा बात कीजिए प्यारे स्टूडेंट, अगर ऐसा कोई केस मिले तब तो आप बहुत संयम में पड़ जाएंगे, बहुत प्रॉब्लम में पड़ जाएंगे कि सर यहाँ तो दो, दोनों ही तरफ से दोनों ही पोजीशन आ रहा है। तब हम इसको बोलते हैं, प्यारे स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हम लोग बोलते हैं कि सब्स्टिट्यूएंट जो होता है वो फेल कर गया। सब्स्टिट्यूएंट क्या हो गया? फेल कर गया। तो यही बात तो हम लिखे हैं कि अगर सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जाता है प्यारे स्टूडेंट्स, तब हमको बनाना पड़ता है अल्फ़ाबेट। अब अल्फ़ाबेट देखना पड़ेगा, कब अल्फ़ाबेट को कब देखते हैं? जब सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जाता है। और सब्स्टिट्यूएंट फेल का मतलब क्या हुआ कि हम सब्स्टिट्यूएंट को देखकर ये निर्धारित नहीं कर सकते हैं कि किधर से किया जाए भाई। अब इधर से तो दो और तीन पे आ रहा था, और इधर से जब हम लोग काउंटिंग कर रहे थे तो एक दो पे सब्स्टिट्यूएंट और तीन पे सब्स्टिट्यूएंट, तो दोनों तरफ से बराबर बराबर आ रहा है, इसका मतलब सब्स्टिट्यूएंट जो है वो फेल कर गया। तब हम लोग अगर सब्स्टिट्यूएंट फेल करता है तब हम लोग अल्फ़ाबेट पर नंबरिंग करते हैं। अब अल्फ़ाबेट का मतलब क्या? ए बी सी डी। अब अल्फ़ाबेट देखेंगे कि दो सब्स्टिट्यूएंट है, एक का नाम ब्रोमीन है और एक का नाम क्लोरीन है। तो ब्रोमीन आप लिखिए अंग्रेजी में ब्रोमीन और एक लिखिए क्लोरीन, तो इसका फर्स्ट लेटर बी है, इसका फर्स्ट लेटर सी है। तो दोनों में ए बी सी डी में आप देख, देख पाते होंगे कि ए बी सी डी में सबसे पहले कौन आता है, बी आता है कि सी आता है। यानी कि दो सब्स्टिट्यूएंट है तो दोनों में सबसे पहले ब्रोमीन का नाम लिया जाएगा, इसीलिए नंबरिंग बाएं तरफ से होगा, एक दो तीन चार। यानी कि ऐसे सिचुएशन में जहां पे, अ, सब्स्टिट्यूएंट अगर फेल हो जाएगा तब हम लोग अल्फ़ाबेट लगाते हैं, याद रखिएगा। यानी कि सबसे पहले जो नंबरिंग करने का काम करेंगे वो सब्स्टिट्यूएंट देखकर काम करते हैं कि कितना नंबर से किधर नज़दीक पड़ रहा है। अगर नज़दीक वाला मामला फेल हो जाए तब आपको अल्फ़ाबेट लगाना है। अच्छा, यहाँ पे क्यों हम लोग बाएं तरफ से किए? वजह है क्योंकि ब्रोमीन और क्लोरीन में बी अल्फ़ाबेट में ए बी सी डी में बी पहले आता है, इसीलिए इधर से हम लोग नंबरिंग किए।
चलिए आगे देखते हैं, इसमें किधर से नंबरिंग किया जाए। तो जरा बाएं तरफ से देखिए कि कौन कौन सा सब सब्स्टिट्यूएंट कितना नंबर पे पड़ रहा है। तो एक, दो, तीन नंबर पे, चार, पाँच नंबर पे, यानी इधर से कर रहे हैं तो तीन और पाँच पे आ रहा है, और इधर से करते हैं एक, दो पे आ रहा है। तो ये तो हम लोग को पास हो गया राइट साइड वाला, क्योंकि इधर से दो ही पर सब्स्टिट्यूएंट मिल जा रहा है। तो इधर से नंबरिंग कर देंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है। अच्छा, हमेशा कार्बन वाला चैन का ही नंबरिंग करते हैं, इधर उधर वाला का कोई वैल्यू नहीं है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट का। आप इस क्वेश्चन को देख पा रहे होंगे दस नंबर वाला का, इसमें किधर से नंबरिंग करेंगे भाई? इधर से देखिए, ये क्या है, C H three, C H two, C H, इस समय कार्बन का संख्या गिनिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः है। अब इसको किधर से करेंगे, बाएं तरफ से नंबरिंग करेंगे कि दाएं तरफ से नंबरिंग करेंगे? तो इसके लिए सब्स्टिट्यूएंट देखेंगे, इधर से करेंगे तो एक दो पे आ रहा है, तीन, चार, पाँच पे सब्स्टिट्यूएंट, यानी इधर से कर रहे हैं तो दो और पाँच आ रहा है, और इधर से कीजिए तो एक, दो पे सब्स्टिट्यूएंट, तीन, चार, पाँच। और प्यारे स्टूडेंट्स यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोनों तरफ से जब हम लोग कर रहे हैं तो दो और पाँच पे सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है। तो जब इधर से भी दो और पाँच पे सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है तो ये हम लोग क्या बोलेंगे, सब्स्टिट्यूएंट फेल। जब सब्स्टिट्यूएंट फेल हो गया तो अल्फाबेट देखिए, सी एच थ्री का नाम क्या है, इसका नाम मिथाइल है, और मिथाइल का नाम एम से शुरू होता है, और बी आर का नाम ब्रोमीन है, और इसका बी से शुरू होता है। तो बी बड़ा कि एम बड़ा, क्योंकि इसका ये ये वाला सी नहीं देखिए, ये वाला इसका नाम हम लोग को लेना है। तो सी एच थ्री का नाम क्या है, मिथाइल। जैसा कि आपको हम याद करवाए हैं कि सी एल का क्लोरो, बी आर का ब्रोमो, इसका नाम ब्रोमो है। अब ब्रोमो का फर्स्ट लेटर कौन से शुरू होता है, बी से, और ये मिथाइल का शुरू होता है एम से। तो कौन सा नाम पहले आएगा, तो ब्रोमीन बी पहले आएगा, इसलिए हम लोग दाहिने तरफ से नंबरिंग करेंगे, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरीके से। चलिए आगे आते हैं, नंबरिंग करना स्टार्ट करते हैं ग्यारह नंबर में। आप इसमें देख पा रहे होंगे, इसमें तो सीधा सीधा दिख रहा है कि दाहिने तरफ से सब्स्टिट्यूएंट नज़दीक पड़ रहा है, इधर से दो नंबर पे पड़ रहा है, तो इसको तो हम लोग दाहिने तरफ से करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः। बारह नंबर सवाल को जरा देखिए, इसको किधर से सब्स्टिट्यूएंट नंबरिंग करना पड़ेगा। तो सबसे पहले बाएं तरफ से देख लीजिए कि कितना कितना पर सब्स्टिट्यूएंट आ रहा है, एक, दो पे आ रहा है, फिर तीन पे आ रहा है, चार पे आ रहा है, पाँच पे आ रहा है, दो, तीन, चार, पाँच। अब जरा दाहिने तरफ से देखिए कि दाहिने तरफ से अगर सब्स्टिट्यूएंट करेंगे, नंबरिंग करेंगे तो कितना कितना पर सब्स्टिट्यूएंट जुड़ रहा है। तो एक, दो पे सब्स्टिट्यूएंट, तीन पे भी सब्स्टिट्यूएंट, चार पे भी और पाँच पे भी। यानी कि जब दाहिने तरफ से अगर नंबरिंग करते तो देख पा रहे होंगे कि हम लोगों का जो नंबरिंग है वो क्या हो जा रहा है, सब्स्टिट्यूएंट फेल हो जा रहा है। तो जब सब्स्टिट्यूएंट फेल हो गया तब हम लोग अल्फ़ाबेट लगाएंगे। अब अल्फ़ाबेट में इधर से देखेंगे तो एटी का नाम होता है अनस्टेटाइन, और अनस्टेटाइन का फर्स्ट लेटर ए होता है, और इधर से होता है आयोडीन, और आयोडीन का फर्स्ट लेटर आई होता है। तो ए बड़ा है कि आई बड़ा है, मतलब कि सबसे पहले ए और आई में अल्फ़ाबेट में सबसे पहले कौन आता है, तो अल्फ़ाबेट में सबसे पहले ए बी सी डी में ए, ए का वैल्यू आता है तब ना आई आता है, इसलिए नंबरिंग बाएं तरफ से करेंगे, तीन, फिर इसके नीचे चार, पाँच, छः, ठीक है। चलिए आइए आगे आते हैं। इसमें नंबरिंग हम लोग किधर से करेंगे, तो इसमें देखेंगे एक, दो पे सब्स्टिट्यूएंट इधर आ रहा है और इधर तो सब्स्टिट्यूएंट एक, दो, तीन, चार, पाँच पे आ रहा है, तो सिंपल है, हम लोग इधर से सब्स्टिट्यूएंट में नंबरिंग करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। अब इतना चीज़ करने के बाद, ठीक है, इतना चीज़ करने के बाद आपको इसका नाम लिखना है। अब आपको ध्यान नहीं देना है। अब कैसे इसका नाम लिखेंगे जरा देखिए। जैसे इसका जो नाम लिखेंगे IUPAC नाम, सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा जाता है कि सब्स्टिट्यूएंट कहाँ कहाँ जुड़ा हुआ है, यानी कि सब सबसे पहले जब IUPAC नाम लिखा जाता है हर किसी का भी, तो हम लोग उसको सब्स्टिट्यूएंट का नाम सबसे पहले लिखते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको पता है यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट के रूप में क्या है, आई, और आई कितना नंबर पे है, वन, वन नंबर पे है, तो इसका नाम लिखेंगे वन आयोडो। क्योंकि प्यारे स्टूडेंट्स हम लोग सबका नाम याद करवाए हैं, आपको लिखवाए हैं कि अगर सब्स्टिट्यूएंट के रूप में आई रहेगा तो उसको आयोडो बोलते हैं, बी आर रहता है तो ब्रोमो बोलते हैं, सी एच थ्री रहता है तो उसको मेथिल या मिथाइल बोलते हैं, अगर ए टी रहेगा तो उसको अनस्टेटाइनो बोलते हैं। तो ये सारा चीज़ आपको हम पहले लिखवा चुके हैं, तो वहाँ से याद कर लीजिएगा कि आई का नाम क्या होता है, आयोडो। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि वन पे आयोडो है, ठीक है। अब जितना सब पहले, सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा जाता है, सब्स्टिट्यूएंट का मतलब बाहर वाला का नाम सबसे पहले लिखना है, तो वन आयोडो हो गया। अब ये कितना कार्बन का चयन है, यानी कि कार्बन के चयन में कई गो कार्बन है, तो एक कार्बन है, तो एक कार्बन है तो एक के लिए हम लोग याद किए हैं ना मेथ, और उसमें एन जोड़ देंगे, तो मेथ में एन जोड़ेंगे तो क्या होगा, मेथेन। तो इस तरह से इसका नाम हो जाएगा वन आयोडो मीथेन। ठीक है, चलिए दूसरा का नाम क्या होगा जरा सीखते हैं। तो दूसरा के नाम में हम सबसे पहले क्या बोले कि सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा जाता है। तो क्लोरीन सब्स्टिट्यूएंट है। अब ये क्लोरीन कितना नंबर पे जुड़ रहा है, तो वन पे, तो यहाँ पे लिखेंगे वन। सी एल का नाम होता है पता है ना, क्लोरो। तो जब भी सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखते हैं ना तो डैश दे देते हैं, वन के बाद डैश क्लोरो। अब देखिए कि चैन में कितना कार्बन है, तो दो कार्बन है, दो कार्बन का चैन है, यानी कि चैन वाला कार्बन देखना है। तो चैन में स्पेशल दो कार्बन है, तो दो के लिए क्या आता है पता है, एथ। और एथ में हमेशा क्या जोड़ना है, चूंकि ये अल्केन श्रेणी का है ना, तो एथ में जोड़ेंगे एन, तो क्या बनेगा, एथेन। तो इसलिए इसका नाम हो जाएगा वन क्लोरो एथेन। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट कौन है, ब्रोमीन। और ब्रोमीन कितना पे जुड़ा है, वन पे। तो इसका जो IUPAC नाम होगा वो होगा वन, वन पे क्या जुड़ा भाई, ब्रोमीन। तो यहाँ ब्रोमो नाम हो जाता है, बी आर का नाम ब्रोमो। फिर कितना कार्बन में चैन है, तो एक दो तीन, तो तीन पे आता है प्रोप। ठीक है, और प्रोप में एन जोड़िए, ये रफ में करना है, प्रोप में एन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, प्रोपेन। यानी कि सब में एन ही जोड़ना है, कितना में, तो जितना का चैन होगा, चैन में जितना कार्बन होगा उसमें एन जोड़ देना है, तो क्या बन रहा है, प्रोपेन। तो यहाँ हो जाएगा वन ब्रोमो प्रोपेन। ठीक है, चलिए अब इसका नाम क्या होगा, तो इसका नाम तो खुद देख रहे हैं। सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा जाता है, तो सब्स्टिट्यूएंट के रूप में क्या है, क्लोरीन। और क्लोरीन कितना पे है, वन पे, तो इसका नाम हो जाएगा वन, क्लोरीन नहीं, सी एल का नाम हो जाता है क्लोरो, तो यहाँ हो जाएगा वन क्लोरो। और वन क्लोरो उसके बाद क्या करेंगे, अब चैन को देखना है, यानी कि सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा हो जाएगा, तब हम लोग चैन को देखते हैं कि चैन में कितना कार्बन, तो एक दो तीन चार। अब चार पे क्या आता है, तो मेथ एथ प्रोप ब्यूट आता है, और ब्यूट में एन जोड़िए। अब दिमाग में ये सब काम कर लीजिए कि ब्यूट में एन जोड़ेंगे तो ब्यूटेन। तो इस तरीके से इसका पूरा IUPAC नाम क्या हो गया, वन क्लोरो ब्यूटेन। ठीक है, अगले तरफ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका IUPAC नाम क्या होगा, तो इसके IUPAC नाम को देखने के लिए सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम देखा जाता है। तो सब्स्टिट्यूएंट के रूप में क्या है, यहाँ पे बी आर है, और बी आर का नाम हम लोग याद किए हैं ब्रोमो। ये कितना पे है, दो पे, यानी कि सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा जाता है, वो कितना नंबर पे रहेगा उस नंबर को लिखना है। तो बी आर कितना पे है, टू पे, तो यहाँ हो जाएगा टू ब्रोमो टू ब्रोमो और मेथ एथ प्रोप, तीन कार्बन का चैन है तो टू ब्रोमो प्रोपेन, प्रोप में एन जोड़ देंगे। अच्छा, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले इसमें देखिए कि दो दो सब्स्टिट्यूएंट है, तो दोनों सब्स्टिट्यूएंट का नाम पहले लिखेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि एक नंबर पे कौन सा सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा हुआ है, तो बी आर, तो इसका नाम लिखेंगे एक डैश देके ब्रोमो, फिर कॉमा। दो पे कोई सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है भाई, तो जी हाँ, दो पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है सी एच थ्री, और सी एच थ्री का नाम हम लिखवाए हैं मेथिल। आप देखिए अच्छा से, तो वन ब्रोमो, एक सब्स्टिट्यूएंट नाम लिखने के बाद कॉमा देना होता है। अगर एक से ज़्यादा सब्स्टिट्यूएंट रहेगा तब, तो यहाँ पे दो दो सब्स्टिट्यूएंट है, तो एक ब्रोमो एगो का लिख दिए, फिर कॉमा, फिर दो पे क्या है, तो यहाँ लिखेंगे टू डैश मेथिल या फिर मिथाइल लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि सी एच थ्री का नाम होता है मेथिल या मिथाइल, तो टू पे सब्स्टिट्यूएंट का नाम क्या है, मेथिल। अब देखिए कि सब सब्स्टिट्यूएंट तो खत्म हो गया, जितना भी सब्स्टिट्यूएंट रहता है पहले उसका नाम लिख लेते हैं, उसके बाद कार्बन कै गो का है, कितना चैन में कितना कार्बन है, तो एक दो तीन कार्बन, और तीन कार्बन पे क्या आता है, प्रोप, और प्रोप में एन जोड़ेंगे तो एक साथ लिख देंगे प्रोपेन। तो कुल मिलाकर इसका पूरा IUPAC नाम क्या हुआ, one bromo two methyl propane, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका आप खुद से लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भाई, तो सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा जाता है, तो सब्स्टिट्यूएंट तो एक ही है, वो कितना पे जुड़ा हुआ है, दो पे, तो इसका नाम हो जाएगा टू ब्रोमो, टू ब्रोमो और एक दो तीन चार कार्बन का चैन है, तो चार में आता है ब्यूट, तो यहाँ हो जाएगा टू ब्रोमो ब्यूटेन। चलिए आगे हम लोग देखते हैं IUPAC नाम। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। इसमें देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे तो दो दो सब्स्टिट्यूएंट है, तो हम क्या बोले, दो सब्स्टिट्यूएंट रहे चाहे तीन सब्स्टिट्यूएंट रहे, आप पहले उसको देखिए कि एक पे तो कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं है, कोई बात नहीं है, दो पे सब्स्टिट्यूएंट है, जी हाँ है, तो आप जितना पे सब्स्टिट्यूएंट रहेगा, दो पे क्या है, बी आर, तो इसका हम लोग नाम देखते हैं दो ब्रोमो, एक सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखा गया, कॉमा दे दीजिए, फिर तीन पे सब्स्टिट्यूएंट है तो है सी एल, तो थ्री क्लोरो, सी एल का क्लोरो। अब हम लोग देखेंगे कि अब तो सब्स्टिट्यूएंट ही नहीं है, तो जब सब्स्टिट्यूएंट नहीं है तो अब चैन गिन लीजिए कि एक दो तीन चार, चार गो चैन में है, तो चार पे आता है ब्यूट, तो यहाँ हो जाएगा ब्यूटेन। तो डियर स्टूडेंट्स, हम आठ तक के क्वेश्चंस को सिखाए हैं। सबसे पहले आप सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखिए, अगर एक सब्स्टिट्यूएंट है तो एक ही छोड़ दीजिए, अगर दो या तीन या चार भी सब्स्टिट्यूएंट रहेगा उसको कॉमा कॉमा करके पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिख दीजिए कि कितना कितना पे जुड़ा हुआ है, तब अंत में चैन का चैन वाला लिखा जाता है कि कितना कार्बन का चैन है। तो इस तरीके से आपके लिए हम नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां ये तीन चार सवाल जो भी है, पांच सवाल, इसको हम छोड़ते हैं आपके लिए। आप इसका खुद नाम होमवर्क्स के तौर पे आप खुद अपने आप से लिखिए ताकि आपके अंदर का Skill डेवलप हो सके और आ, आप खुद इसका नाम लिखेंगे और फिर हम चेक करेंगे कि किसका सही है नाम लिखा हुआ, किसका नहीं है। इसके लिए आपको पहले वो चीज़ याद रखना चाहिए कि सी एच थ्री का नाम क्या है, सी टू एच फाइव का नाम क्या होता है। यहाँ पे लिखेंगे थ्री पे क्या जुड़ा है, सी टू एच फाइव, तो इसका नाम क्या है पता है, इसका नाम है एथिल या फिर इथाइल। तो थ्री इथाइल नहीं, थ्री इथाइल नहीं, पहले वन पे तो कोई नहीं है, टू क्लोरो थ्री इथाइल और हेक्सेन इसका नाम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसका नाम खुद लिख लीजिएगा। तब तक आज के क्लास को यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक धन्यवाद।